Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa Abhipsa team. And आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं कुछ important question answers do as directed से, यानी जैसा आपको डायरेक्ट किया जा रहा है, जैसा आपको डायरेक्शन दिया जा रहा है, उसी के अकॉर्डिंग आपको करना होता है। और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो कैसे आते हैं और किस तरह के आते हैं, तो वो आते हैं आपके Question Tag से रिलेटेड, बिटवीन, अमंग, विथ के यूज से related, tense, voice, some, any के यूज से रिलेटेड, व्हेन, वाइल से रिलेटेड एंड ए इन द के यूज से रिलेटेड। तो इतने सारी चीज़ों से आपके डू एज डायरेक्टेड के क्वेश्चंस आते हैं। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ टेन इंपॉर्टेंट questionanswers जो कि आपके पिछले ईयर में आए हुए हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। हमारा first question, he does his homework. यहाँ पे क्या करना है, चेंज इनटू इंटरोगेटिव, यानी कि यहाँ पे हमें प्रश्नवाचक जो सेंटेंस है उसमें इसे चेंज करना है। तो देखिए सबसे पहले आप याद रखिए कि ये कौन से टेंस का है, कौन से टेंस का है ये, ही डज हिज होमवर्क, वह अपना होमवर्क करता है। तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का एक सेंटेंस है, प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट सिंपल का टेंस है। और जब हम इसे इंट्रोगेटिव में चेंज करते हैं या फिर नेगेटिव में चेंज करते हैं तब हम डू या फिर डज का यूज करते हैं। अब देखिए डू और डज का हम यूज करते हैं, ठीक है, किसके साथ डू का यूज करते हैं, किसके साथ डज का यूज करते हैं, ये भी आप याद रखिए। तो देखिए I, we, you and they हो गया, और वन प्लस सब्जेक्ट, यानी एक से ज्यादा कोई सब्जेक्ट है, कोई व्यक्ति है, कोई चीज है, तो उसके साथ हम किसका यूज करते हैं, डू का यूज करते हैं। और एक और चीज है, ही, सी, इट और एक सब्जेक्ट है, तब की कंडीशन में हम किसका यूज करते हैं, हम यूज करते हैं डज का। तो देखिए ही, सी, इट या वन सब्जेक्ट है तब के सेंस में डज का use, I, we, you, they या वन प्लस सब्जेक्ट है, एक से ज्यादा सब्जेक्ट है, तब हम डू का यूज करते हैं। तो देखिए किसमें से आ रहा है ये, ही डज हिज होमवर्क, तो इसमें से कौन सा आ जाएगा, ये वाला। तो यहाँ पे क्या आएगा, डज। तो देखिए ये वाला जो डज है ना, ये वो वाला डज नहीं है, हेल्पिंग वर्ब वाला डज नहीं है, ये क्या है, ये मेन वर्ब है। तो जब हम हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे तो हम उस डज का यूज करेंगे। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, डज ही, उसके बाद ये डज नहीं रहेगा, ये मेन वर्ब है, ये हो जाएगा डू। तो डज ही डू, उसके बाद क्या आ जाएगा, हिज होमवर्क।
इस तरह से ये हमारा आंसर हो जाएगा, does he do his homework. ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। Mister Kishore is MLA, use article a in the. A in the से रिलेटेड मैंने एक सेपरेट वीडियो दिया हुआ है, यदि आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जाकर के देख लीजिए, जिसमें मैंने ए इन द के यूज को बहुत ही डिटेल से समझाया हुआ है। तो देखिए मिस्टर किशोर इज एमएलए, इसमें क्या आएगा, ए आएगा, एन आएगा या फिर द आएगा। तो इसमें आ जाएगा आपका एन। क्यों आएगा? क्योंकि इसे पढ़िए, ये क्या लिखा है, एम एल ए, इस तरह से। तो इसमें हमें ध्यान देने वाली बात यह है कि हम सिर्फ फर्स्ट को ही देखते हैं, फर्स्ट जो अक्षर है उसे ही देखते हैं। तो ये क्या लिखा है, ए, ए मीन्स स्वर, तो स्वर है तो एन लिखे हैं, व्यंजन आता तो ए लिखते, कोई विशेष खास प्रसिद्ध चीज रहती तब हम किसको लिखते, द या फिर दी को। नेक्स्ट देख लेते हैं, she was cooking blank I was finishing my homework. यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यूज करना fill in the blank using while oblique when. तो वाइल एंड वेन का यूज दोनों में से कौन सा आएगा? तो सबसे पहले मैं एक बार और आपको डिफाइन करना चाहूंगा कि कब हम वाइल का यूज करते हैं, कहाँ कब हम वेन का यूज करते हैं। वाइल का यूज हम कब करते हैं? जब दो काम, दो काम एक ही समय पे चल रहा हो, यानी दो काम एक ही समय पे हो रहा हो, तब हम यूज करते हैं किसका, वाइल का यूज करते हैं। लेकिन जब दो काम एक के बाद एक, एक समाप्त होने के बाद एक स्टार्ट हो, तब हम किसका यूज करते हैं, वेन का यूज करते हैं। एक एग्जांपल और मैं देना चाहूंगा, जैसे जब आप खाना खा रहे होते हो तो अक्सर हम, हमारी आदत रहती है कि हम खाना खाते खाते कुछ ना कुछ देखते हैं, जैसे टीवी वगैरह देखते रहते हैं। तो जैसे कि यदि कहोगे कि मैं खाना खाते खाते टीवी देखता हूँ, तब क्या होगा, तब हम किसका यूज करेंगे, दो काम है, खाने का काम और टीवी देखने का काम, दोनों काम एक ही समय पे होता है ना, तो हम किसका यूज करेंगे, वाइल का यूज करेंगे। अब खाना खाने के बाद आप टहलने जाते हो, तो हम जैसे कहेंगे कि मैं खाना खाने के बाद टहलने के लिए जाता हूँ, तो खाना खाने के बाद टहलने का काम हो रहा है, यानी एक काम खत्म होने के बाद दूसरा काम स्टार्ट, तब हम किसका यूज करेंगे, वेन का यूज करेंगे। तो यहाँ पे आप समझिए और यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे कैसे यूज हुआ है। ही वॉज कुकिंग, वह खाना पका रही थी या वह पका रही थी, ठीक है। I was finishing my homework, वह खाना पका रही थी, मैं अपना होमवर्क फिनिश कर रहा था। समय एक ही है, दोनों काम जारी है। इट मीन्स यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आ जाएगा वाइल, ठीक है। तो इस तरह से आप याद रखिए कि दो काम एक ही समय पे हो रहा हो तब हम वाइल का यूज करेंगे, और एक के बाद एक जो काम है वो स्टार्ट हो तब हम वेन का यूज करेंगे। Now let's see the next question. I get up early in the morning, make a sentence emphatic using do, does, did.
Do does did का यूज करके सेंटेंस को एम्फेटिक बनाना है, यानी जोर देने वाला। जोर देने वाला इट मीन्स जैसे आप बोलते हो ना, मैं अपना होमवर्क करता तो हूँ सर, मैं रोज स्कूल जाता तो हूँ, ऐसा जोर दे के बोलना, तो वो होता है एम्फेटिक सेंटेंस। तो देखिए ये कौन से, से, कौन से टेंस का है, I get up early in the morning, कौन से टेंस का है, मैं जो है जल्दी सुबह जल्दी उठता हूँ, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम डू या फिर डज का यूज करते हैं, डीड का यूज हम नहीं करते, नहीं डीड पहले से ही आउट है। अब अभी जस्ट मैंने बताया था सबसे फर्स्ट क्वेश्चन में कि डू और डज का यूज किसके किसके साथ करते हैं। I, we, you, they and one plus subject के साथ हम डू का यूज करते हैं। ही, सी, इट या फिर वन सब्जेक्ट है तब हम डज का यूज करते हैं। तो ये आई है तो सिंपल सी बात है, इसके साथ क्या आ जाएगा, आई डू. फिर हम लिखेंगे जस्ट, देखिए वर्ब के जस्ट पहले, सब्जेक्ट के जस्ट बाद लिखना होता है एम्फेटिक सेंटेंस बनाने के लिए। तो आई के बाद हमने जस्ट लिखा है डू, उसके बाद एज इट इज इसे हम लिख देंगे I do get up early in the morning. ऐसे ही आपको बनाना है, I do get up early in the morning. Next question है, you like to visit the Taj, make a question using would. Would का यूज करके हमें इसको क्वेश्चन वाला सेंटेंस बनाना है। तो जैसे विल का यूज करते हैं, शैल का यूज करते हैं, डू का यूज करते हैं, डज का यूज करते हैं। अब और जब हम क्वेश्चन वाला सेंटेंस बनाते हैं तो वो सबसे शुरू में होता है। तो यहाँ पे हमें जैसे क्वेश्चन वाला बनाना है तो हम वुड को सबसे पहले लिखेंगे, वुड, उसके बाद जो सेंटेंस है उसको एज इट इज लिख देंगे, वुड यू, फिर क्या हुआ, लाइक टू विजिट, ये हो गया विजिट द ताज। और ये क्वेश्चन वाला है तो यहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क लगा देंगे ऐसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, have you blank money in your pocket, fill in the blank using some oblique any. Some and any का यूज करना है। तो इसमें क्या आ जाएगा, सम आएगा कि एनी आएगा। तो सबसे पहले हमें ये याद रखनी है कि सम का यूज हम कब करते हैं, एनी का यूज कब करते हैं। सम का यूज हम ज़्यादातर पॉजिटिव सेंटेंस में ही करते हैं, जबकि एनी का यूज हम नेगेटिव सेंटेंस में एंड इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, यानी प्रश्न वाले सेंटेंस में करते हैं। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न वाला सेंटेंस है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एनी आ जाएगा। तो ये हो जाएगा have you any money in your pocket. एक चीज़ और याद रखिए कि सम का यूज हम कभी कभार क्वेश्चन वाले सेंटेंस में भी करते हैं। कब करते हैं? जब हम किसी को कोई चीज़ ऑफर कर रहे होते हैं, या यदि हम कोई ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं जिससे पॉजिटिव आंसर के एक्सपेक्टेशन रहे, तब के सेंस में हम जो है सम का यूज़ भी करते हैं। ये अपवाद है। जैसे कि यदि हम कोई चीज़ ऑफर करते हैं, Would you like to take some tea, ऐसा यदि पूछना है, क्या, क्या आपको चाय लेना पसंद करोगे, ऐसा यदि पूछना होता है, यानी हम ऑफर कर रहे होते हैं तब के सेंस में, या यदि हम ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं जिससे हमें पॉजिटिव आंसर की उम्मीद रहती है, तब के सेंस में हम क्वेश्चन वाले सेंटेंस में भी सम का यूज़ करते हैं। तो ये अपवाद है, वो कभी कभार करते हैं, लेकिन आप हमेशा याद रखिए कि सम का यूज़ मोस्टली पॉजिटिव सेंटेंस में होता है और एनी का use mostly negative and interrogative sentence में होता है। Now let's see the next question. I washed the dishes, my daughter was sleeping. यहाँ पे यूज करना है किसका, वाइल एंड व्हेन का। अभी जस्ट हमने देखा हुआ है वाइल एंड व्हेन में क्या अंतर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, आई वॉश्ड द डिशेस, मैंने बर्तन धोया। कब? माय डॉटर वो स्लीपिंग, मेरी डॉटर वो सो रही थी। एक ही समय में दो काम, देखिए एक समय है, उस समय डॉटर जो है यानी बेटी सो रही थी, सोने का काम जारी था, और आई वॉश्ड द डिशेस वो काम जारी, और इधर बर्तन धोने का काम, समय वही है, इधर सोने का काम इधर धोने का काम हुआ एक ही समय में। इट मीन्स यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा वाइल। यदि इसी को यदि ऐसा कहता कि बर्तन धोने के बाद, यानी एक के बाद दूसरा काम होता, तब हम किसको लिखते, वेन को लिखते। Now let's see the next question. It blank rain since morning, fill in the blank with correct form of the verb. Correct form लिखना है वर्ब का। तो देखिए यहाँ पे सिंस मॉर्निंग है, यानी ये परफेक्ट कंटिन्यूअस है, परफेक्ट कंटिन्यूअस है और परफेक्ट कंटिन्यूअस है, और इसे हम प्रेजेंट में जैसे लिखना चाहेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ब्लैंक में इट के बाद आ जाएगा हैज, इट के साथ क्या आता है, हैज आता है, और उसके बाद बीन आ जाता है क्योंकि परफेक्ट कंटिन्यूअस है। इट हैज बीन, और ये जो वर्ब है उसके साथ हम लिख देते हैं आई एन जी, रैन के साथ रैनिंग, तो इट हैज बीन रैनिंग, उसके बाद हो जाएगा सिंस मॉर्निंग। तो आप एग्जाम में कैसे लिखोगे, अलग से लिखोगे आंसर करके, it has been raining since morning, ऐसे, ठीक है। तो ऐसे ही आपको लिखना है। Now let's see the next question. Your father works in a bank, make a question using helping verb. Helping verb का यूज करके हमें इसे क्वेश्चन वाला सेंटेंस बनाना है। तो देखिए सबसे पहले देखिए कौन से टेंस का है ये, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। Your father works in a bank, तुम्हारे जो फादर है वो बैंक में काम करते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट। और प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम किसका यूज करते हैं क्वेश्चन बनाने के लिए, डू या फिर डज का यूज करते हैं। तो यहाँ पे देखिए डू आएगा कि डज आएगा। योर फादर, योर फादर एक इंसान है, एक सब्जेक्ट है, इट मीन्स डज का यूज होगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे डज, फिर सब्जेक्ट योर फादर, डज योर फादर, उसके बाद हम लिखेंगे वर्ब। अब यहाँ पे जो वर्क्स लिखा है वो वर्क्स नहीं रहेगा, अब वो हो जाएगा वर्क, क्योंकि ए से एस हट जाता है जैसे हम डज का यूज करते हैं। तो डज योर फादर वर्क, उसके बाद इसे हम आगे लिख देंगे in a bank, in a bank. चूंकि ये क्वेश्चन वाला सेंटेंस है तो लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाना अनिवार्य है। तो does your father work in a bank ऐसा हो जाएगा, क्या तुम्हारे फादर बैंक में काम करते हैं। Now let's see the next question. Bill worked hard, Bill जो है हार्ड वर्क करता था या बिल ने हार्ड वर्क किया। Add question tag, question tag लगाना है। तो Question Tag लगाने के लिए क्या-क्या चीज़ें हमें ध्यान रखनी होती है। Question Tag से रिलेटेड मैंने एक और सेपरेट वीडियो, वीडियो बनाया हु-, अ, हुआ है। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जाकर के देख सकते हैं, क्योंकि उस वीडियो में मैंने Question Tag को एकदम डिटेल से समझाया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए बिल वर्कड हार्ड, तो Question Tag यदि आपको लगाना है तो एग्जाम में आप एज इट इज लिखेंगे बिल वर्कड हार्ड, ऐसे ही आप लिखेंगे एज इट इज। उसके बाद आप लिखेंगे कॉमा, उसके बाद फिर आप लिखेंगे Question Tag। तो देखिए यहाँ पे बिल वर्कड हार्ड कौन से टेंस है ये, पास्ट इंडेफिनिट, और पास्ट इंडेफिनिट में हम किसका यूज करते हैं, डिड का यूज करते हैं। अब हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, डिड। और ध्यान रखिए ये जो सेंटेंस है ये पॉजिटिव में है, यदि सेंटेंस पॉजिटिव में है तो Question Tag नेगेटिव होगा, यदि सेंटेंस नेगेटिव है तो Question Tag पॉजिटिव, जस्ट उल्टा होता है। और आगे हम नाउन का यूज नहीं करते, Question Tag में नाउन का यूज नहीं करेंगे, हम किसका यूज करेंगे, प्रोनाउन का यूज करेंगे। तो देखिए ये बिल वर्कड हार्ड ये पॉजिटिव है तो यहाँ पे हम नेगेटिव लिखेंगे तो डिडंट हो जाएगा। और ऐसे शॉर्ट फॉर्म का यूज करना, डिड नॉट अलग अलग नहीं लिखना है, इसको हम जो है शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं डिडंट। तो यहाँ पे डिडंट। उसके बाद बिल क्या है, लड़के का नाम है, पुरुष है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ही। अगर यदि महिला रहती तो क्या लिखते, सी, यानी कोई लड़की का नाम होता तो हम लिखते सी। और लास्ट में लगाना है Question Tag इस तरह से, तो यहाँ हो जाएगा, ये हो जाएगा डिडंट ही, और उसके बाद क्वेश्चन मार्क। तो ऐसे ही आपको Question Tag अच्छे से लगाने हैं, ठीक है। आशा करता हूं कि आपको आज के जो वीडियो लेक्चर है डू एज डायरेक्टेड का, ये पार्ट वन है, बड़ी ही आसानी से समझ में आया होगा। इसी तरह से आप हमेशा पढ़ते रहिए, बहुत आसानी से आप पढ़ते रहिए, समझते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आइए, ताकि हमें भी गर्व महसूस हो कि हमने जो पढ़ाया है वो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहा है। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।